उन्नीस सौ इक्यानवे में जब उदारीकरण का दौर शुरू हुआ, उस समय कांग्रेस के भीतर से भी विरोध था और बाहर सभी दलों ने उसका विरोध किया था। लेकिन जब जब सरकारें बनी, विरोधी दलों की सरकारें बनी, तो उन सभी ने उदारीकरण की नीतियों को जारी भी रखा। हमारे साथ हैं डॉक्टर बलराम जाखड जी। आप उस समय कृषि मंत्री थे और सबसे कांग्रेस की सबसे बड़ी नीति निर्धारक संस्था कांग्रेस वर्किंग कमेटी के भी मेंबर थे, उसके पहले कांग्रेस के महासचिव भी रहे। हम आपसे जानेंगे कि उदारीकरण की उस नीतियों का अब तक क्या असर पड़ा और क्या किया जाना शेष है। सर।
और आज ये जो एफडीआई की जो बात कर रहे हैं, अगर वो खेत में जाके समझने की चेष्टा करते कि हम जो पैदा करते हैं खेत में उसका हमें सही दाम क्या मिलता है और बाज़ार में आके उसका रूपांतर कितने में होता है, तो फिर पता लगता। तरक्की करने के लिए कुछ कष्ट सहने पड़ते हैं। पहले पहले तो मुश्किल लगती है, लेकिन जब मसला हल कर लेते हैं तो फिर लगता है वाह भाई वाह, यह ठीक हो गया। तो यही मसला यहाँ है, लोग समझते नहीं इस बात को। मैं उदाहरण दे सकता हूँ, हम बागबान भी हैं, हम किन्नू पैदा करते हैं, सारा साल काम करते हैं, खेती करते उसमें देख रेख करते हैं, पानी लगाते हैं, खाद देते हैं, रुखवाली करते हैं, पैकिंग करते हैं, पिकिंग करते हैं और उसको डिब्बा बंद कर कर यहाँ भेजते हैं। दस किलो का डिब्बा हमने भेजा, ये मैं अपनी प्रैक्टिकल बता रहा हूँ जो मैंने देखा, और तो वो ढाई सौ रुपये में बिका। मैंने पीछा किया उस डब्बे का पता करने के लिए कि बाज़ार में क्या जाता है, किराना बीच में क्या करते हैं, तो तीन घंटे के बाद वो डिब्बा छः सौ रुपये का बिका। हमारे तो साल भर की झक मारी हुई ढाई सौ, और वो तीन घंटे में छः सौ रुपया, मतलब साढ़े तीन सौ रुपये कमा गए। तो ये चीज़ ख़त्म हो जाएगी। सीधा एफडीआई वाले माल खरीदें किसान से।
सर, आखिरी सवाल यह है कि जो खेती बाड़ी की बात उठती है, आपके समय में कई योजनाएँ शुरू हुई, लेकिन अभी अगर गौर करिए तो कई जगह किसान आत्महत्या कर रहे हैं, कई तरह की समस्याएँ आ रही हैं। सर, खेती के संकट को कैसे दूर कर सकते हैं, अभी क्या किया जाए?
ये भी ज़रा ध्यान करने वाली बात है, कैसे हम करें विचार करके। अलग क्षेत्र की अलग अलग समस्याएं हैं, कहीं पानी की कमी है, कहीं कुछ कमी है, कहीं वर्षा ज़्यादा हो जाती है, तो उसको देख के करना पड़ेगा। तो उनके लिए किस तरीके से हम उसको सस्टेन कर सकते हैं, ये एक आला हमारे साधन होना चाहिए। तो देख के करेंगे और मेरे ख्याल में होना भी चाहिए और हो भी जाएगा। छोटे छोटे खेत हो गए बिल्कुल ही, उसमें मुश्किल ये हो जाएगी कि और छोटी जोत होगी तो उसमें आप क्या काम कैसे करोगे, है आबादी बढ़ती जा रही है, तो इसलिए सोचना पड़ेगा कि उस भार को पृथ्वी पर से उठा करके इंडस्ट्री में लगाएं, वहाँ उन लोगों को रहने दें जो खेती कर सकते हैं। हमें हर एक जोत का भी ध्यान करना पड़ेगा और ये विचार करना पड़ेगा कि देश हित में क्या।